Jumper, Jumper जो होता है वो मोबाइल्स के अंदर नहीं आता है, हाँ Laptop के अंदर बहुत यूज होता है Jumper. Jumper का मतलब आप लोग काम कर रहे हो, आप समझते होगे Jumper क्या होता है, बट Laptop के अंदर कुछ अलग Jumper भी होते हैं, है ना। वो क्या होता है कि Laptop के अंदर आ, दो पॉइंट्स छोड़े रखते हैं वो लोग Jumper करने के लिए। एक ऐसे इस, इस हिसाब से होता है, जैसे क्या होता है कि हम लोग घर पर जाते हैं तो एक, एक रूट से हम लोग घर पर जा रहे हैं, बट क्या हुआ किसी दिन वो रूट किसी कारण से बंद हो गया, तो हमें दूसरा रूट पकड़ना पड़ेगा। तो उसके लिए क्या होता है कि ये जो रिपेयर के लिए हमारे लिए इजी रखते हैं कि एक, एक रूट से उन्होंने ओके कर दिया, पूरा पावर सप्लाई जा रहा है वहाँ से, बट क्या होता है कि बहुत जगह कोई ट्रैक मिसिंग हो गया, इंटरनल, इंटरनल ट्रैक मिसिंग हो गया, तो हम लोग क्या करेंगे, उसको बाईपास करने के लिए एक Jumper दिया हुआ होता है, वहाँ से हम उसको Jumper कर देंगे ना, तो वो जो पावर जाना है वो उस साइड से चला जाएगा। जैसे इस तरह से आप समझ सकते हैं, जैसे
तो वहाँ पर जैसे ये असेंबल दे रखे हैं तो इस तरीके से मतलब वहाँ पे लिखा होगा या फिर लिखा हुआ मिलेगा?
लिखा हुआ मिलेगा। ये, ये जो नाम्स जो मैंने बताए हैं, ये डिनोटिक लेटर जो बताए हैं, नंबर से पहले ये डिनोटिक लेटर लिखा हुआ मिलेगा आपको। जैसे इस तरह से Jumper होगा तो जे ट्रिपल वन इस तरह से लिखा हुआ, तो आपको नंबर नहीं देखना है कुछ भी, आपको ये देखना है जे लिखा है, इसका मतलब वो Jumper हो सकता है या फिर जेक हो सकता है।
Jumper है। अच्छा।
जेक, जेक का भी जे ही सिंबल्स होता है। तो इस तरह से वो आप यहाँ पर Motherboard पर देखोगे तो यहाँ पर अगर ये जेक है, सॉकेट जो है, इनको भी जे से ही हम डिनोटिक लेटर जो होता है वो जे ही लिखा हुआ मिलता है इनके अंदर भी। तो आपको आगे के नंबर्स किसी में भी नहीं देखना है, क्योंकि नंबर्स सब में अलग-अलग होंगे। पहला अक्षर सिर्फ चेक करना है आपको, यू लिखा हुआ है तो आईसी है वो।
आई सी।
अब उसके आगे नंबर इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि इसमें आईसी बहुत सारी लगी हुई है, अब हमें क्या पता कौन सी आईसी है, इसलिए अलग-अलग नंबर्स दिए जाते हैं इनको, जिससे हमें पता चले कि ये आईसी ये वाली है, इसलिए नम ये डिनोटिक लेटर होते हैं। और जो जंपर्स होते हैं, Jumper का मैं आपको बता रहा था, तो इस तरह से होता है Jumper का। जैसे इस पॉइंट से इस पॉइंट तक मान लो हम Motherboard के अंदर मैंने बताया था आपको कि इतने सारे लेयर्स होते हैं, कल बताया था, बहुत सारी, कम से कम छः से सात लेयर्स होती है Motherboard के अंदर। तो हमें नहीं पता, हमें अगर पावर वहाँ से वहाँ तक नहीं मिल रही तो वो क्या हो रहा है कि अंदर से कोई ट्रैक मिसिंग हो गया, ट्रैक बर्न हो गया अंदर से। अब हम लोग क्या करेंगे, हम अंदर से ट्रैक नहीं बना सकते ना, तो हम लोग क्या करेंगे, उसको Jumper करेंगे।
ओपन में एक वायर लगाकर हम Jumper कर सकते हैं। एक तो Jumper वो हो गया। एक जो Laptop होता है, Laptop के अंदर भी कंसेप्ट यही है। Laptop में क्या होगा कि ऐसे कुछ दो पॉइंट्स दिए हुए रखेंगे वो लोग, तो उसमें क्या है कि वो दोनों को कनेक्टेड नहीं रखेंगे।
अच्छा।
उन लोगों ने क्या किया है कि जैसे आपका यहाँ से ये ये पॉइंट है, इस पॉइंट पर उन्होंने इंटरनल ट्रैक दे दिया है, ठीक है। और यहाँ से इन लोगों ने क्या किया है कि यहाँ पर एक और इस तरह से एक ओपन में छोड़ा हुआ ट्रैक है, ठीक है। ये ट्रैक इंटरनल है पर यहाँ पर कनेक्टेड नहीं है।
हम्म।
तो क्या होगा कि अगर ये हमारा बर्न हो गया तो हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पर दो पॉइंट दे रखे हैं, दोनों पॉइंटों को आपस में टच करवा देंगे। तो क्या होगा अपना, इस वाले ट्रैक से अगर वोल्टेज नहीं जा रहा तो इससे ट्रैक से वोल्टेज चला जाएगा, जहाँ पर जितना वोल्टेज मिलना उतना वोल्टेज मिल जाएगा। तो इस तरह से जंपर्स होते हैं, ये दो पॉइंट्स इस तरह से मिलेंगे Laptop के अंदर आपको, वहाँ पर कुछ जंपर्स मिलेंगे। मोबाइल्स के अंदर नहीं मिलते हैं मोस्टली, Laptop के अंदर ही होते हैं ज़्यादातर। तो
तो ये अपने जैसे मैकबुक वगैरह आती है उनमें उनमें भी होता है?
मैकबुक में नहीं, मैकबुक में नहीं यूज करते हैं Jumper, विंडोज़ में यूज करते हैं मैकबुक।
सिर्फ विंडो में? अच्छा, सिर्फ विंडो।
हाँ, एप्पल नहीं Jumper यूज करता है। एप्पल एप्पल के बहुत, जैसे आप 2008 से पुराने मॉडल देखोगे तो वहाँ पर Jumper मिलेंगे, पर 2008 या 9 के बाद में जो भी Laptop आए हैं एप्पल के अंदर उसमें Jumper यूज नहीं है।
अच्छा।
पर विंडो के अंदर आज भी Jumper यूज है, विंडोज़ के अंदर आपको मिलेंगे आज भी। मैं आपको एक आ, समझने के लिए एक पीडीएफ वो एक इमेज दिखा देता हूँ, इससे आपको समझ में आ जाएगा कि जंपर्स क्या होता है। हाँ, फोटो थी यार, देखना पड़ेगा शायद डेस्कटॉप पर ही वो। हाँ, ये देखो, ये दिख रहे हैं दो पॉइंट्स, बीच में एक जगह छूटी हुई मिल रही है। तो ये जंपर्स हैं, अगर इनका वोल्टेज कहीं से नहीं आ रहा तो हम इसको बाईपास कर सकते हैं। बाईपास करने का मतलब ये है कि इन दोनों पॉइंटों को हम आपस में टच करवा देंगे, तो जिससे वोल्टेज चला जाएगा।
तो एक बार हम उसको चेक करेंगे, जैसे उन्होंने एक तो Jumper मतलब दे रखा है ऑलरेडी चल रहा है, तो जो खाली जगह दे रखी है वो तो हम तब करेंगे ना अगर उसमें पहले वाली में कोई प्रॉब्लम है।
पहले वाले में फॉल्ट आ रहा तो
तो उसमें भी कुछ मतलब है इस तरीके से चेक करेंगे कि उसकी मतलब जो वैल्यू है या कुछ भी है वो मतलब बराबर आ रही है हमें, तभी तो पता लगेगा ना ये जोड़ना भी है कि नहीं।
हाँ हाँ, देखो देखो क्या होता है, देखो ये एक पॉइंट है, इस पॉइंट पर हमारा मान लीजिए कि फाइव वोल्ट है, ठीक है, यहाँ से फाइव वोल्ट जनरेट हो रहा है और ये एक आईसी है, ठीक है, यहाँ पर इस आईसी पर यहाँ पर कुछ कैपेसिटर लगे हुए मिलेंगे आपको,
हाँ।
इस तरह से कुछ कैपेसिटर लगे हुए मिलते हैं। ये एक आईसी है, ठीक है। अब इस आईसी को 5 वोल्ट चाहिए, तो यहाँ पर क्या होगा कि यहाँ से 5 वोल्ट तो मिल रहा है, यहाँ पर हमने चेक किया, यहाँ पर भी मान लीजिए कोई आईसी है या फिर कोई पॉइंट है जो 0.5 वोल्ट जनरेट कर रहा है, यहाँ पर 5 वोल्ट मिल रहा है, बट हम लोग क्या चेक कर रहे हैं कि इस आईसी के इस वाले पॉइंट पर हम चेक कर रहे हैं कि 5 वोल्ट नहीं आ रहा है।
नहीं यार।
तो हम लोग क्या करेंगे, पहले तो शॉर्टिंग चेक करेंगे यहाँ पर। अगर यहाँ पर शॉर्टिंग भी नहीं है तो हमें क्या पता चल गया कि ये ट्रैक मिसिंग है कुछ न कुछ कहीं से, क्योंकि यहाँ पर 5 वोल्ट जनरेट हो रहा है पर यहाँ पर 5 वोल्ट नहीं पहुँच रहा है, तो ये ट्रैक मिसिंग है, क्योंकि शॉर्टिंग कहीं पर भी नहीं है और कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो ये प्रॉब्लम क्या है, ट्रैक का मिस, ट्रैक मिसिंग है। इससे हमें पता चल जाएगा कि ट्रैक मिसिंग है। तो हमें क्या करना है, कुछ जैसे Laptop में तो Laptop में तो क्या है कि उन लोगों ने क्या दे रखा है, यहाँ पर एक ट्रैक दे रखा है, पेड जिसे हम बोलते हैं या फिर Jumper जिसे बोलते हैं, इस तरह से एक वायर, वायर और दे रखा है उन लोगों ने अंदर से। हमें सिर्फ क्या करना है कि यहाँ से यहाँ पर ये कनेक्ट करवाना है। सभी जगह नहीं मिलता, कुछ कुछ उसमें रहता है वो Laptop के अंदर जिसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं कि ज़्यादा प्रॉब्लम्स आने के चांसेस रहते हैं, वहाँ पर ये चीज़ यूज की होती है। पर अगर ऐसा फॉल्ट आपके पास आता है,
एक सेकंड, जैसे अभी आपने नीचे तो हमने इसको जो इन्होंने खाली पॉइंट दे रखे थे जोड़ दिए, अब जैसे ऊपर बताया इसमें जो ये डाइट या जो भी ये पार्ट लगे हुए हैं तो नीचे वाली लाइन में भी वो लगे होंगे या वो ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएंगे फिर?
हाँ नहीं, वो होते हैं, वो होते हैं, मतलब कि वो उसी लाइन पर ही कहीं ना कहीं कनेक्टेड होते हैं वो।
अच्छा होते हैं कनेक्ट।
मतलब कि क्या होगा, देखो ये, ये पॉइंट जाकर सीधा उसी पॉइंट पर ही कनेक्ट होगा, तो उस पॉइंट पर कनेक्ट हुआ तो ये सारी चीज़ें क्या है, इधर भी तो कनेक्टेड है ना।
हाँ। हाँ।
जैसे ये वायर इस पर जाकर कनेक्ट हुआ तो ये इसके थ्रू यहाँ पर भी तो कनेक्टेड है, तो ये सारे कंपोनेंट्स इस पर भी कनेक्टेड माने जाएंगे फिर, इस तरह से होता है।
हाँ।
बट क्या होता है कि अगर आपका मोबाइल है, मोबाइल के अंदर ऐसा प्रॉब्लम आ गया तो क्या करोगे, क्योंकि वहाँ पर जम्पर्स नहीं होते हैं मोबाइल के अंदर। तो मोबाइल के अंदर हम क्या करते हैं कि मैनुअली एक Jumper लगाते हैं, मैनुअली जैसे ओपन, ओपन से एक वायर लेकर यहाँ पर कनेक्टेड करेंगे सीधा डायरेक्ट। अब उसमें क्या होगा कि ये जो कैपेसिटर वगैरह है ये नहीं लगे हुए होते उसके अंदर, ठीक है, डायरेक्ट करता है, पर वो काम करेगा।
वो डायरेक्ट काम करता।
ये कैपेसिटर जो होते हैं क्या अपना सिक्योरिटी पर्पज से लगे हुए होते हैं, वहाँ पर अपना फिल्टर का काम करते हैं। तो वहाँ पर करंट, करंट फ्लो जो होता है उसको स्टोर कर कर और फिर आगे भेजते हैं, स्मूथ करते हैं।
स्मूथ करते हैं।
तो उसमें बहुत माइनर सा होता है, मतलब ये कोई इफेक्टिव नहीं होता है इतना ज़्यादा, बट लगे हुए होते हैं कि अगर आपको बाईपास करना है तो Jumper मारना ही पड़ेगा, क्योंकि और कोई ऑप्शन नहीं है, हम ट्रैक नहीं बना सकते अंदर से।
तो हमें Jumper लगाना ही पड़ता है। तो इस तरह से अगर कहीं पर वोल्टेज जनरेट नहीं हो रहा तो Jumper लगाकर हम वोल्टेज जनरेट कर सकते हैं। वो वोल्टेज कितना है क्या है वो आपको स्कीमेटिक के अंदर ही पता चलेगा कि कितना वोल्टेज हमें रिक्वायरमेंट होती है वहाँ पर। ऐसा नहीं है कि हमें रिक्वायरमेंट है थ्री वोल्ट की और हम वहाँ पर फाइव वोल्ट का Jumper लगा दिया डायरेक्ट <laughs> तो फिर ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी।
प्रॉब्लम।